Students, in this video I am going to explain you how to subtract the fractions. Let us take an example of a question. 6 upon 4 minus 3 upon 5. आपको सिक्स अपॉन फोर में से थ्री अपॉन फाइव सब्ट्रैक्ट करना है। ये दोनों जो fractions हैं इसमें एक सिक्स न्यूमिनेटर है, फोर डिनोमिनेटर है, थ्री यहाँ न्यूमिनेटर है और फाइव डिनोमिनेटर है। चलिए तो सब्ट्रैक्ट करते हैं six upon four minus three upon five. First step is to take the LCM. Four और फाइव का एलसीएम लेते हैं। एलसीएम सिर्फ डिनोमिनेटर्स का ही लेना है। टू से करते हैं सबसे पहले, टू टू ज़ा फोर को टू से डिवाइड किया two, five as it is, क्योंकि फाइव टू से डिवाइड नहीं होता। फिर टू से करते हैं, टू को टू से डिवाइड किया वन, फाइव तो डिवाइड नहीं होता तो फाइव एज इट इज़। अब फाइव से डिवाइड करते हैं, फाइव को फाइव से डिवाइड किया वन, जब यहाँ वन वन आए तो स्टॉप कर देना है। एलसीएम कितना हो गया, two multiply by two multiply by five, तो इट इज़ टू टू ज़ा फोर, फोर फाइव ज़ा ट्वेंटी। सो एलसीएम हमें सिर्फ डिनोमिनेटर्स का ही लेना है। यहाँ डिनोमिनेटर फोर है और डिनोमिनेटर फाइव है। So LCM of four and five is twenty. फिर आपने एलसीएम को यहाँ पर लिख देना है ट्वेंटी। अब ट्वेंटी को फोर से डिवाइड करेंगे, ट्वेंटी को फोर से डिवाइड किया तो फाइव, और फाइव को न्यूमिनेटर से मल्टीप्लाई कर देंगे, माइनस ट्वेंटी को फाइव से डिवाइड किया इट इज़ फोर, और जो ऊपर नंबर है न्यूमिनेटर इससे मल्टीप्लाई कर देंगे। ट्वेंटी को फाइव से डिवाइड किया फोर, और फोर को थ्री से मल्टीप्लाई करना है। फाइव को सिक्स से मल्टीप्लाई किया, फाइव सिक्स जा थर्टी माइनस फोर थ्री ज़ा ट्वेल्व अपॉन ट्वेंटी। जब हमने थर्टी में से ट्वेल्व को सब्ट्रैक्ट किया तो it is eighteen, eighteen upon twenty. Simplify कर लेंगे, टू नाइन जा एटीन एंड टू टेन जा ट्वेंटी, सो नाइन अपॉन टेन। जब हमने इसको सब्ट्रैक्ट किया तो our answer is nine upon ten. चलिए अब एक फ्रैक्शन को सब्ट्रैक्ट करते हैं जहाँ पर डिनोमिनेटर सेम हो, जैसे eleven upon seven minus five upon seven. अगर डिनोमिनेटर सेम है तो एलसीएम नहीं लेना है, बिल्कुल डायरेक्ट करना है इसको। डिनोमिनेटर सेम है इसको एज इट इज़ लिख दो और न्यूमिनेटर को बिल्कुल वैसे ही माइनस करके लिख दो, इलेवन माइनस फाइव। अगर डिनोमिनेटर सेम है तो इलेवन में से फाइव गया तो it is six, six upon seven. Simplify कर सकते हैं लेकिन ये सिंप्लीफिकेशन नहीं होगी, कुछ नहीं कटेगा, तो it is six upon seven.